Jhanak के आज के एपिसोड में आप देखेंगे कि बिपाशा Jhanak का मास्क हटा देती है और उसका चेहरा सबके सामने आ जाता है। सृष्टि और अर्शी Jhanak को घर में देख के बहुत ज़्यादा गुस्सा करने लगती हैं। एक एक करके सारे फैमिली मेम्बर Jhanak पर चिल्लाते हैं। बड़ी माँ Jhanak को उर्वशी से कंपेयर करती है, ये बोल के कि वो भी दूसरों के घर बर्बाद करती है। सृष्टि Jhanak को पुलिस स्टेशन भेजने की धमकी देती है। अर्शी बोलती है कि क्या वो Aniruddh को अर्शी से छीनना चाहती है। छोटन Jhanak को बचाने की कोशिश करता है, जिससे परिवार वालों के दिमाग में और ज़्यादा शक हो जाता है। अर्शी छोटन से पूछती है कि क्या वो Jhanak के प्लान के बारे में जानता था। छोटन कन्फेस करता है कि हाँ, उसको सारे प्लान के बारे में पता था। शुभो उस पर गुस्सा करती है और बोलती है कि वो पहले दिन से ही Jhanak को सपोर्ट कर रहा था। इन सब के बीच Aniruddh सबको रोकता है और बोलता है कि उसे Jhanak से कुछ बात करनी है। सृष्टि Aniruddh से पूछती है कि क्या वो इन सब के बारे में जानता था, तो Aniruddh बोलता है कि उसे कुछ भी नहीं पता था क्योंकि वो बेहोश था। छोटन से पूछते हैं कि क्या उसका प्लान था कि Jhanak को बॉस फैमिली में वापस लाया जाए। छोटन एक्सेप्ट करता है, बोलता है कि हाँ, Jhanak को मैं ही लाया था और Jhanak उसके लिए बेस्ट नर्स है। Aniruddh सबको रोक देता है और Jhanak को कन्फ्रंट करता है। वो उसको पूछता है कि वो उसके कमरे में क्यों आई थी। आगे आने वाले एपिसोड में आप देखेंगे कि Aniruddh Jhanak पे बहुत ज़्यादा गुस्सा करता है और बोलता है कि वो कौन होती है उसका ख्याल रखने वाली, तुमने मेरा यकीन तोड़ दिया। जिस लड़की को पैरों के नीचे रखना चाहिए उसे सर पे नहीं बिठाना चाहिए। ऐसे ही अपडेट्स के लिए देखते रहिए Mestarlet Entertainment.